नमस्ति दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्त राकेस और आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है आज हम पढ़ेंगे रोध्रस की परिवासा रोध्रस का उधारण और साथ ही रोध्रस के उधारण का इस्पैस्टी करेंगे सबसे पहली पढ़ेंगे रौधरस की परिभासा दुष्ट के अत्याचारों अपने अपमान आदी के कारर जागरित क्रोध इस्थाई भाव का विभाव आदी में पुष्ट होकर रौधरस रूप में परिपाक होता है रौधरस का इस्थाई भाव क्रोध है तो दुष्ट के अत्याचारों से या अपने अपमान आदी के कारर जागरित क्रोध इस्थाई भाव का विभाव आदी में पुष्ट होकर रौधरस रूप में परिपाक होता है और रौधरस का इस्थाई भाव क्रोध है रौधरस का उधारण है श्री केशन के सुनबचन अरजन क्रोध से जलने लगा सब सोक अपना भूल कर करतल योगल मलने लगा सलसार देखे अब हमारे सत्रू रड में मृत पड़े करते हुए यह गोशडा बे हो गई उठकर खड़े तो यह रोधरस का उधाराड है अब हम उधाराड का इसपस्टी करण करेंगे जो इस पकार से है कि इस्थाई भाव क्रोध है अस्रय अरजन है आलम्मन सत्रू अनुभाव क्रोध पूर्ण गोशणा शरीर कापना उद्दीपन है स्रीकेशन के बचन संचारी भाव है आबेग चपलता तो हे गाइच एदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंदा आओ तो हमारे चैनल को लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें और सस्क्राइब करें धन्यवाद